हेलो दोस्तों, good morning to all of you. आज के वीडियो में हम लोग देखने वाला है कि क्लास टेंथ का जो है एक्सरसाइज 14.2 जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा हमारे इस वीडियो को। ये हमारा है सिक्स मार्क्स क्वेश्चन के लिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वीडियो, ठीक है दोस्तों। ये क्या है, हमको इस वीडियो में क्या सीखना है, बहुलक जो है जो दोस्तों हमें बहुलक निकालना है, ठीक है दोस्तों। इससे पहले आपने आपने एक्सरसाइज 14.1 में सीखा होगा माध्यिका कैसे निकाला जाता है डायरेक्ट मेथड से, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं, है ना दोस्तों, तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है। निम्नलिखित सारणी किस किसी अस्पताल में एक विशेष वर्ष में भर्ती हुई रोगियों की कटौती को दर्शाता है, ठीक है दोस्तों। आयु वर्षों में दिया हुआ है, रोगियों की संख्या दिया हुआ है, क्या है ये क्लास इंटरवल कितना फाइव से टेन है और फिफ्टीन है, और फिफ्टीन से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से थर्टी फाइव, ये यानी कि दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है दोस्तों हमारा दस दस का जा रहा है ना दोस्तों। चलिए क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग कॉलम खींच लेते हैं इस तरह से, ठीक है दोस्तों। यहाँ लिख लेते हैं क्या, वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल लिख लेंगे यहाँ पे, ठीक है दोस्तों, वर्ग अंतराल लिख लेंगे। यहाँ पे क्या लिखना है, बारंबारता, जो कि आपका फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है ना दोस्तों, बारंबारता को एफ से डिनोट करते हैं, ठीक है, और ये वर्ग अंतराल, ठीक है दोस्तों। चलिए यहाँ क्या दिया हुआ है हमारा, देख सकते हैं दिया हुआ है फाइव से फिफ्टीन, और यहाँ फिफ्टीन से दस ऐड करते जाइए ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से कितना दिया हुआ है थर्टी फाइव, थर्टी फाइव से आपका कितना दिया हुआ है फोर्टी फाइव, इसी तरह कितना दिया हुआ दोस्तों फोर्टी फाइव से फिफ्टी फाइव, एंड लास्ट में आपका है फिफ्टी फाइव से सिक्सटी फाइव, है ना दोस्तों। चलिए, और ये आपका कितना दिया हुआ है six, eleven, twenty one, twenty three, fourteen, and ये लास्ट में आपका फाइव दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए हमको क्या करना है कि इसमें देखना होता है ना कि सबसे बड़ी बारंबारता, ये फ्रीक्वेंसी में सबसे बड़ी क्या है, ठीक है दोस्तों। यहाँ से हम देख सकते हैं कि ट्वेंटी थ्री जो है सबसे बड़ा है, है ना, ये ट्वेंटी थ्री सबसे बड़ा है, और ये किस वर्ग अंतराल के अंतर्गत आता है, थर्टी फाइव और फोर्टी फाइव इसके अंतर्गत आता है। तो इसको क्या करें दोस्तों, हम लोग सबसे पहले इस पर इसको घेर देते हैं, ठीक है दोस्तों, ताकि हमको समझने में आसान होगा। सबसे पहले देखनी है इस बारंबारता की श्रेणी में कि सबसे बड़ा क्या है हमारा, ये ट्वेंटी थ्री सबसे बिगेस्ट है फ्रीक्वेंसी, और साथ ही साथ ये जो ट्वेंटी थ्री है किस वर्ग अंतराल के अंतर्गत आता है, संगत वर्ग जो है इससे रिलेटेड थर्टी फाइव और फोर्टी फाइव, ठीक है ना दोस्तों। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, मॉडल क्लास, ठीक है दोस्तों, मॉडल क्लास बहुलक वर्ग हो जाएगा ये, ठीक है। तो चलिए अब हमें डाटा तैयार करने का होता है, ठीक है दोस्तों। मॉडल क्लास हो गया, इससे पहले वाले वर्ग जो होता है दोस्तों ट्वेंटी फाइव और थर्टी फाइव, इसकी बारंबारता क्या है, एफ, ट्वेंटी वन है, इसको क्या मान लेंगे दोस्तों, एफ जीरो यानी कि एफ नॉट मान लेंगे। और ये जो बहुलक वर्ग है दोस्तों, इसकी बारंबारता को क्या मानते हैं दोस्तों, एफ वन। और बहुलक वर्ग से ठीक बाद वाले वर्ग जो है, वर्ग अंतराल है, इसकी बारंबारता को क्या मानते हैं दोस्तों, एफ टू, है ना दोस्तों। इस ये हो गया एफ वन हो गया, बहुलक वर्ग से पहले वाले बारंबारता को एफ जीरो कहते हैं और उसके बाद वाले वर्ग अंतराल की बारंबारता को एफ टू कहते हैं, ठीक दोस्तों। और एच जो है हमारा, ये दोनों के बीच में कितना का डिफरेंस है, पाँच और पंद्रह के बीच में दस का, देख सकते हैं आप, पंद्रह और पच्चीस के बीच में वर्ग अंतराल की चौड़ाई जो है दस है, यानी कि इसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, एच कहते हैं, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करते हैं कि क्या दिया हुआ है दोस्तों, इस इसमें क्या दिया हुआ है, वर्ग अंतराल हमारा कितना हो जाएगा, क्लास इंटरवल जो है वो थर्टी फाइव और फोर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा। तो वहाँ से एल जो है हमारा कितना निकल जाएगा दोस्तों, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा क्या है, थर्टी फाइव है ना। तो ये हमारा हो गया एल। एफ वन क्या हो गया दोस्तों, एफ वन जो है हमारा हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ये एफ वन हो जाएगा, और इसके पहले वाले बारंबारता एफ टू हो जाएगा, एफ जीरो हो जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। और ये जो है एफ टू चौदह हो जाएगा। तो एफ वन कितना हो गया हमारा दोस्तों, देखिए एफ वन हो गया ट्वेंटी थ्री, एफ जीरो हो गया आपका ट्वेंटी वन, एफ टू हो गया कितना फोर्टीन, और एल बराबर कितना है हमारे दोस्तों, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा जो है थर्टी फाइव, ये लिख लेंगे थर्टी फाइव। और एच क्या हो जाता है दोस्तों, क्लास इंटरवल सभी माप को समान मानते हुए, ठीक है, दस आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये हमारा यहाँ से डाटा तैयार हो गया, ठीक है। अब हम लोग लिख लेते हैं बहुलक का जो सूत्र होता है ना दोस्तों, सूत्र से लिख लेंगे, क्या करेंगे, सूत्र से, ठीक है। बहुलक, बहुलक बराबर क्या होता है दोस्तों, L plus F one minus F naught बट्टा two F one minus F naught minus F two, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे ब्रैकेट में एच का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। L plus F one minus F naught बटा two F one minus F naught minus F two, ठीक है। चलिए इस फॉर्मूला में लोगों को पुट कर देना वैल्यू सब, ठीक है दोस्तों। तो क्या हुआ, एल वन कितना दिया हुआ था हमारा थर्टी फाइव, एफ वन कितना है दोस्तों twenty three minus F zero कितना है इक्कीस, ठीक ना। चलिए यहाँ क्या कर देंगे, दो इंटू तेईस हो जाएगा, एफ वन तेईस हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। ओहो, चलिए दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखिए ऐसे सॉल्व करते हैं कि हमारा क्या दिया हुआ है, एल दिया हुआ है thirty five plus F one कितना है ट्वेंटी थ्री है, Minus twenty one F naught और दो गुने तेईस कर देते हैं, माइनस कितना एफ नॉट कितना है चौदह और माइनस एफ टू कितना है ट्वेंटी वन, गुने यहाँ कितना कर देंगे दोस्तों दस, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं। पैंतीस प्लस तेईस में इक्कीस घट गया तो कितना आएगा दो आ जाएगा हमारा, और यहाँ पे तेईस दूनी छियालीस माइनस कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस होता है यानी कि चार एक पाँच और तीन थर्टी फाइव आ जाएगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई टेन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। थर्टी फाइव प्लस टू यहाँ पे हमारा इलेवन आ जाएगा और ऊपर में दस आ जाएगा, ठीक है। तो दस दूनी कितना हो जाएगा दोस्तों बीस हो जाएगा, ठीक है ना। कितना हो जाएगा हमारा पैंतीस प्लस दस दूनी बीस बट्टा इलेवन, ठीक है दोस्तों। तो अब क्या करना है, इस इलेवन से ट्वेंटी को डिवाइड कर देना है, ठीक है। पैंतीस प्लस तो ग्यारह नंबर एक बार होगा ग्यारह का ग्यारह, आठ चला नौ चला गया नब्बे हो गया दोस्तों, पॉइंट दे देंगे ग्यारह अट्ठा अट्ठासी। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा नहीं करना है, अब थर्टी फाइव प्लस वन कर देंगे थर्टी सिक्स पॉइंट एट। ये जी हाँ दोस्तों, ये हमारा answer आ गया इस क्वेश्चन का, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों इसी तरह आप सेकेंड नंबर क्वेश्चन खुद से आप बनाइएगा, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा वीडियो। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉच।